नमस्कार, जय हिंद। All Exam Guide Guru का यूट्यूब चैनल आप सभी देख रहे हैं। मेरा नाम है सुजीत पांडे। दोस्तों, जनवरी से लेकर मतलब पूरे 2022 का जनवरी से लेकर अभी तक का करंट अफेयर्स पूरा मैंने बना दिया। आप लोग बोल रहे थे कि सर करंट अफेयर्स बना दो, तो मैंने वन लाइनर के फॉर्मेट में ये करंट अफेयर्स लेके आ गए हैं। जनवरी से लेकर अभी तक के पूरे करंट अफेयर्स हैं, तो इन करंट अफेयर्स को रट लेना, अच्छे से याद कर लेना। ये आपको एग्जाम में मिलने वाले हैं, हंड्रेड परसेंट मिलने वाले हैं। दो हज़ार बाईस का करंट अफेयर्स है ये। करें स्टार्ट वीडियो को, करते बिना देर के वीडियो को स्टार्ट। जो भी पहली बार आए हैं आपको बता दूं, हमारे चैनल पर जीके, साइंस और करंट, करंट अफेयर्स पढ़ाया जाता है और मोस्टली आपको प्रैक्टिस सेट करवाए जाते हैं हमारे चैनल पर। प्रैक्टिस सेट पेपर मिलता है आपको और रिवीजन वीडियो मिलते हैं वन लाइनर के फॉर्मेट में। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, सभी वीडियो को लाइक कर दो। ऐसे ही करंट अफेयर्स, साइंस और जीके पढ़ने के लिए हम मेहनत करते रहेंगे जब तक आपकी जॉब ना लगे। करें स्टार्ट। पहला क्वेश्चन, किन कंपनियों ने संयुक्त रूप से गुजरात में सेमीकंडक्टर इकाई स्थापित करने के लिए गुजरात सरकार के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो अब गुजरात में सेमीकंडक्टर बनाने की एक फैक्ट्री लगेगी और दो बहुत बड़ी कंपनी है, इनका नाम भी आप लोगों में से कई लोगों ने सुना होगा, वेदांता और फॉक्सकॉन। इन्होंने समझौते पर हस्ताक्षर किया है। अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में भारतीय वायुसेना की टुकड़ी बहुराष्ट्रीय अभ्यास पिच ब्लैक में प्रतिभाग किया है, इसकी मेजबानी किस देश ने की है? तो हमारे देश की वायुसेना, वायुसेना की बात हो रही है, याद रखना वायुसेना, हमारे देश की वायुसेना गई थी ऑस्ट्रेलिया और वहां पर एक अभ्यास किया है जिसका नाम था पिच ब्लैक अभ्यास, और ऑस्ट्रेलिया में हुआ है, ऑस्ट्रेलिया ने इसकी मेजबानी की है पिच ब्लैक अभ्यास की, याद रहेगा। अगला क्वेश्चन देखो, स्टार लगा लेना, पिच ब्लैक अभ्यास को स्टार लगा लो, आपके पेपर में आपको मिलेगा। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने सत्रह सितंबर को एक राष्ट्रव्यापी स्वैच्छिक रक्तदान अभियान शुरू करने की योजना बनाई है। सत्रह सितंबर की बात हो रही है, इसे किस नाम से जाना गया, जाना जाता है या क्या नाम दिया गया है? तो सत्रह सितंबर को केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने रक्तदान के लिए अभियान शुरू किया है जिसको बोला गया है रक्तदान अमृत महोत्सव। क्या बोला गया है? रक्तदान अमृत महोत्सव। यदि आपके पेपर में आ जाए कि रक्तदान अमृत महोत्सव दो हज़ार बाईस में कब हुआ था, तो याद रखना डेट, इसकी डेट क्या रहेगी आपकी सत्रह सितंबर। अगला क्वेश्चन देखिए, किसे भारत के स्टार लगा लो, सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये तो हंड्रेड परसेंट मिलने वाला किसी न किसी को एग्जाम में। भारत के चौदहवें महान्यायवादी जिसको अटॉर्नी जनरल कहा जाता है के रूप में किसको नियुक्त किया जाएगा? तो चौदहवें अटॉर्नी जनरल बनने वाले आपके मुकुल रोहतगी। मुकुल रोहतगी ये अटॉर्नी जनरल महान्यायवादी बनने वाले हैं भारत के। अच्छा, किस अनुच्छेद में ये लिखा है कि भारत का एक महान्यायवादी होगा, अटॉर्नी जनरल होगा? कमेंट करके बताओ, संविधान का क्वेश्चन पूछ रहा हूं, पॉलिटी का, किस अनुच्छेद में लिखा है कि भारत का एक महान्यायवादी होगा? कमेंट करके बताना।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 15 से 16 सितंबर 2022 को उज्बेकिस्तान के किस शहर में संघाई सहयोग संगठन शिखर सम्मेलन में भाग लेंगे? तो याद रखना, संघाई आपसे पूछा जा सकता है, सिंपल क्वेश्चन कैसा आएगा, मैं ये भी बता दूंगा आपको पेपर में क्वेश्चन कैसे आते हैं। तो संघाई सहयोग संगठन कहां पर हुआ? तो याद रखना 2022 संघाई सहयोग संगठन ये आपका समरकंद में होगा और पीएम मोदी जी जाएंगे। ये कहां पड़ता है? तो ये आपका उज्बेकिस्तान में पड़ता है। उज्बेकिस्तान का शहर है समरकंद, तो उज्बेकिस्तान याद रखना। और क्या याद रखना है? संघाई सहयोग संगठन याद रखना है। क्वेश्चन नंबर छह देखिए, भारत के मुख्य न्यायाधीश यू यू ललित ने बंबई उच्च न्यायालय में कितने न्यायिक अधिकारियों की नियुक्ति की सिफारिश की है? तो बंबई उच्च न्यायालय में यू यू ललित, इसमें से आपके दो क्वेश्चन निकल के आते हैं। आपसे पूछा जा सकता है कि भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन है, तो आपको याद रखना है भारत के मुख्य न्यायाधीश आपके यू यू ललित जी हैं। और बंबई उच्च न्यायालय में इन्होंने छह छह न्यायिक अधिकारियों की नियुक्ति करने की जो है वकालत की है, इसका इसकी पुष्टि की है, याद रखना। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगले क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है? अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है यूएस ओपन टेनिस 2022 पुरुष एकल खिताब किसने जीता? स्टार लगा लो, जितने भी आपके यूएस ओपन, ऑस्ट्रेलियन ओपन ये सब आते हैं। तो पुरुष एकल में 2022 का खिताब जो जीता है ये आपका कार्लोस अल्काराज ने जीता है। और आपसे पूछा जा सकता है कि कार्लोस अल्काराज जी किस देश के हैं, तो ये स्पेन के हैं। याद रहेगा, याद हो गया। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो मैं स्टार बोल रहा हूं ना, उसको तो ऐसे रट लेना कि कोई सपने में पूछे तो भी आपसे बनना चाहिए वो क्वेश्चन, वो आएंगे ही आएंगे। दोस्तों आपके लिए हमने करंट अफेयर्स की पीडीएफ तैयार करी है, पिछले एक साल के 400 क्वेश्चन, पिछले दो चार दो साल के 400 क्वेश्चन, वर्तमान में कौन क्या ब्रांड एम्बेसडर, सीएम, राज्यपाल, राजधानी, आपको सब मिलेगा। सिर्फ और सिर्फ पचास रुपए में आपको करंट अफेयर्स की अपडेटेड पीडीएफ मिलने वाली है। जिस जिसको पीडीएफ परचेस करना है नीचे दिए गए नंबर पर कॉल कर लेना। जीके के दस हज़ार क्वेश्चन की भी पीडीएफ बनाई है, वो आपको निन्यानवे रुपए की मिलेगी। अधिक जानकारी के लिए आप व्हाट्सएप पर बात कर सकते हैं। नीचे दिए गए नंबर पर जिसको भी पीडीएफ खरीदना है, चाहे करंट अफेयर्स चाहे जीके की, बात कर लेना व्हाट्सएप पर। नंबर सेव कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो और आराम से वीडियो के बाद बात कर लेना। पूछ लेना कि सर मुझे ये वाली पीडीएफ चाहिए, ये वाली चाहिए, सबके बारे में जानकारी मिल जाएगी। केंद्रीय कपड़ा मंत्रालय से संबंध मानव निर्मित वस्त्र अनुसंधान संघ, मानव निर्मित वस्त्र अनुसंधान संघ, इसका शॉर्ट फॉर्म पूछा जा सकता है। इसका शॉर्ट फॉर्म है आपका मंत्रा। क्या है? मंत्रा ने अपनी तरह का पहला फेस मास्क और पीपीई किट, पीपीई किट क्या होती है पता है किसी को? तो पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट जो कि हमें बचाता है, उसका शॉर्ट फॉर्म होता है पीपीई। पीपीई किट परीक्षण प्रयोगशाला उद्घाटन किया है। ये कहां पर है? तो फेस मास्क और पीपीई किट का परीक्षण होगा सूरत गुजरात में। ये उद्घाटन हो चुका है आपका, बन चुकी है प्रयोगशाला, ठीक है, याद रखना। किसने बनाई है? तो मंत्रा। मंत्रा कौन है? तो मानव जो है केंद्रीय कपड़ा मंत्रालय से संबंधित है मंत्रा, मानव निर्मित वस्त्र अनुसंधान संघ। क्वेश्चन नंबर नौ, बहुत ही अच्छे क्वेश्चन लाए हूं दोस्तों, ये तो पढ़ लेना, पढ़ ही लेना, ये आपको एग्जाम में मिलने वाले हैं हंड्रेड परसेंट। यूएस ओपन टेनिस 2022 का महिला एकल खिताब जीतने वाली ईगा स्वियांग तेक किस देश की खिलाड़ी हैं? तो सबसे पहले तो आपको ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि यूएसए ओपन टेनिस 2022 महिला एकल खिताब किसने जीता? तो इनका नाम याद रख लो, मैं हाईलाइट कर देता हूं, ये लो हाईलाइट कर दिया मैंने, ईगा स्वियांग तेक। और ये किस देश की खिलाड़ी हैं? तो ये पोलैंड की खिलाड़ी हैं आपकी, याद रखना। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में भारतीय खाद्य निगम एफसीआई की सलाहकार समिति के सदस्य के रूप में किसको नियुक्त किया गया है? याद रखना, भारतीय खाद्य निगम एफसीआई का सलाहकार नियुक्त किया गया है अभिषेक मिश्रा जी को। क्या नाम है? अभिषेक मिश्रा, याद रखना। हाल ही में राजनयिकों के प्रशिक्षण के लिए भारत और किस देश के मध्य एक समझौता ज्ञापन हस्ताक्षर हुआ है? तो राजनयिक जो होते हैं इनका प्रशिक्षण होगा। भारत और मेडागास्कर के बीच में यह समझौता हुआ है, मेडागास्कर, याद रखना। अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 12, जो स्टार बोलूं उसको लिख लेना, जो स्टार बोलूं उसको स्क्रीनशॉट ले लेना, उसको याद कर लेना। किसने skill of prototype modelling world skill competition 2022 मतलब डब्ल्यू एस सी 2022 में कांस्य पदक जीता है? तो डब्ल्यू एस सी 2022 में कांस्य पदक जीता है आपका लिखित वाईपी ने, लिखित वाईपी ने डब्ल्यू एस सी में कांस्य पदक जीता है। भारतीय नौसेना के पांचवें स्टेल्थ फ्रीगेट पी सेवनटीन ए का नाम क्या है जिसे हाल ही में लॉन्च किया गया है? तो नौसेना ने तारागिरी नाम का अपना पांचवा स्टेल्थ फ्रीगेट लॉन्च किया। क्या नाम है? तारागिरी, याद रखना, स्टार लगा लो इस क्वेश्चन को। क्रिकेट में हाल ही में श्रीलंका ने किस देश को हराकर एशिया कप जीत लिया है? तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अभी एशिया कप बिल्कुल खत्म ही हुआ है, पाकिस्तान को हराया है एशिया कप में। अच्छा चलो कमेंट करके बताना, आप सभी जो मैच देखते हैं उनको थोड़ा आइडिया होगा, विराट कोहली की कौन से नंबर की सेंचुरी लगी अभी? 1000 दिन बाद, करीब करीब 2.5 साल बाद उसने, विराट कोहली ने सेंचुरी मारी है। कौन से नंबर की सेंचुरी अभी एशिया कप में लगाई है विराट कोहली ने? कमेंट करके बताओ, देखते हैं किस किस को याद है। पढ़ते सब हो, लेकिन जो भी पढ़ो वो दिमाग में बैठना चाहिए, तब बात है। पता सबको का न्यूज सबने देखी होगी, न्यूज में भर भर के आया कि विराट कोहली की सेंचुरी, विराट कोहली के शतक कौन से नंबर की है, कमेंट करके बताओ। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी के वर्ष 2021 के मानव सूचकांक, क्या बात है, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, मानव विकास सूचकांक में भारत की रैंक क्या है? तो मानव विकास सूचकांक स्टार लगा लो, एक नहीं चार लगा लो, चार नहीं दस लगा लो, बिल्कुल star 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 star, इतने स्टार लगा लो। भारत की कौन सी रैंकिंग है? तो भारत की आपकी 132वीं रैंकिंग है, याद रखना, भारत की 132वीं रैंकिंग है। इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स का आता ही आता है। भारत सरकार ने घरेलू आपूर्ति को बढ़ावा देने के लिए सेला चावल को छोड़कर गैर बासमती चावल पर कितने प्रतिशत निर्यात शुल्क लगा दिया है? तो भारत ने जो भी गैर बासमती चावल रहेंगे उस पर 20% का निर्यात शुल्क लगा दिया है। घरू, घरेलू आपूर्ति को बढ़ावा देने के लिए 20% का निर्यात शुल्क लगा दिया है। संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरस ने वोल्कर तुर्क को संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार उच्चायुक्त नियुक्त किया है। वह किस देश के निवासी हैं? तो याद रखना, सबसे पहले एंटी एंटोनियो गुटेरस कौन है, तो इनका नाम याद रखना, ये हैं आपके संयुक्त राष्ट्र महासचिव। कौन है? एंटी एंटोनियो गुटेरस। और इन्होंने जो है वोल्कर तुर्क नाम के एक व्यक्ति हैं, उनको संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार का उच्चायुक्त नियुक्त किया है। और वोल्कर तुर्क ये आपके ऑस्ट्रेलिया के हैं। तुर्क समझ के तुर्की मत बोल देना, तुर्क समझ के तुर्की मत लगा देना, ये आपके ऑस्ट्रेलिया के हैं। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी के वर्ष 2021 के मानव सूचकांक में सबसे पहला रैंक किसको मिला है? तो भारत की 134वीं और सबसे पहला स्विट्जरलैंड नंबर वन पर। स्टार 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 लगा लो, जितने चाहे उतने स्टार लगा लो। स्विट्जरलैंड नंबर एक पर है भारतीय जो है, भारतीय बोल रहा हूं, विश्व मानव विकास सूचकांक में। केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने किस शहर में भारत प्रशांत आर्थिक मंच की मंत्री स्तरीय बैठक में हिस्सा लिया? तो भारत प्रशांत आर्थिक मंच ये लॉस एंजलिस में हुई थी। लॉस एंजलिस कहां पड़ता है? तो यूएसए में लॉस एंजलिस पड़ता है। केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह ने किस शहर में fit India freedom rider biker rally को हरी झंडी दिखाई और रवाना किया? तो पहले याद रखो, इतना लंबा नाम है, क्या नाम है भैया? Fit India freedom rider biker rally. याद हुआ? दो बार पढ़ लो, याद हो जाएगा। तो ये जो है दिल्ली से निकली ये रैली, और इसको किसने जो है हरी झंडी दिखाया या झंडी दिखाकर रवाना किया, उद्घाटन किया कुल मिला के? तो अमित शाह, जो कि केंद्रीय गृह और सहकारिता मंत्री के पद पर हैं। भारत और यूएसए ने भारत में वृक्षों का आच्छादन बढ़ाने के लिए कौन सी नई पहल शुरू की? याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, trees outside forest in India, trees outside forest in India, ये भारत और यूएसए ने मिलकर ये जो है पहल शुरू की है। अगला देखिए, भारतीय आर्थिक व्यापार संगठन ने भारत यूरेशिया व्यापार परिसर आईईटीसी के सहयोग से कहां पर भारत आर्मेनिया सम्मेलन 2022 का आयोजन किया? तो भारत आर्मेनिया सम्मेलन 2022 ये आपका आयोजित हुआ है बेंगलुरु में। किसने किया? तो आर्थिक व्यापार संगठन भारत वाला और भारत यूरेशिया व्यापार परिषद। अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ और भारतीय सेना ने किस मिसाइल प्रणाली का सफलतापूर्वक परीक्षण कर लिया है? 100% आने वाला ये क्वेश्चन लिख के ले लो, किसी ना किसी को तो एग्जाम में आ जाएगा। Quick reaction surface to air missile.
Q R SAM, Q R S A M, तो क्यू आर सैम भी बोल सकते हो, नहीं तो फुल फॉर्म भी याद रखना। स्क्रीनशॉट ले लो उस क्वेश्चन का। दोस्तों ये सभी आपको क्वेश्चन मिल जाएंगे पीडीएफ में। पीडीएफ हमने बनाई है करंट अफेयर्स की, पीडीएफ सिर्फ पचास रुपए में आपको दे रहे हैं। सबसे कम कीमत पे आपको करंट अफेयर्स की पीडीएफ बढ़िया तरीके से बनाई हुई मिल जाएगी। और जीके की भी पीडीएफ तीन सौ रुपए की है, लेकिन अभी ऑफर है तो निन्यानवे रुपए में मिल रही है। दस हजार जीके के क्वेश्चन है उसमें, निन्यानवे रुपए में आपको दस हजार, समझ रहे हो? उसको रट डाला ना आपने दस हजार क्वेश्चन को, तो समझ जाओ दस हजार क्वेश्चन यदि जीके के रट लिए, आपके कई एग्जामों में आए हुए तीस साल से बार बार आए हुए क्वेश्चन है, हंड्रेड परसेंट वो क्वेश्चन भी फंसेंगे आपको किसी एग्जाम में। नीचे दिए गए नंबर पर बात कर लेना जिसको पीडीएफ चाहिए हो। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाल ही में किस देश के साथ हुए भारतीय राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के एक समझौते पर ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा मालदीव, ऑप्शन नंबर यहां पर मालदीव सही आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि प्रधानमंत्री और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इंडिया गेट पर किस भारतीय महापुरुष की 28 फीट ऊंची प्रतिमा अनावरण की है? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 28 फीट ऊंची मूर्ति कहां पर लगी है, नई मूर्ति। तो ये आपकी लगी हुई है कहां पर? तो ये लगी है इंडिया गेट पर। किसने अनावरण किया? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अनावरण किया। किस केंद्रीय मंत्री ने यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल द्वारा आयोजित इंडिया आइडियाज समिट में भाग लिया? तो इंडिया आइडियाज समिट, इसमें हमारे यहां से गए थे Dharmendra Pradhan ji, US India business council के द्वारा ये आयोजित हुई थी। हाल ही में भारत ने किस देश को 5000 टन चावल की खेप निर्यात की है? तो 5000 टन चावल की खेप मेडागास्कर को भेजी गई है भारत की तरफ से। किसको? मेडागास्कर को। Associated chamber of commerce and industries of India, जिसको एसोचैम बोला जाता है। क्या बोला जाता है? एसोचैम। चाहो तो शॉर्ट फॉर्म याद रखो, एसोचैम, लंबा नाम याद नहीं रखना है तो मैं हाईलाइट कर देता हूं। तो एसोचैम जो है आपका, ने हाल ही में किस देश के साथ व्यापार में सहयोग बढ़ाने के लिए एक समझौता ज्ञापन हस्ताक्षर किया है? तो एसोचैम ने बांग्लादेश के साथ व्यापार में समझौता बढ़ाने के लिए ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। हाल ही में भारत और जापान दोनों देशों की वायु सेनाओं के बीच एक नए वायु अभ्यास को शुरू करने के लिए सहमति प्रदान की गई है। कौन सा अभ्यास है? तो अभ्यास का नाम है अभ्यास फाइटर। अभ्यास फाइटर किस किस के बीच में है? तो भारत और जापान के बीच में। कमेंट करके बताओ, मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको पढ़ाया था पिच ब्लैक। पिच ब्लैक किस किस के बीच में है बताइए। पिच ब्लैक अभ्यास किस किस के बीच में हुआ, कमेंट करके बताओ। अभी इसी वीडियो में मैंने कुछ देर पहले आपको बताया होगा, यदि आपको याद होगा तो बताइए। वर्ष 2025 तक देश से टीबी उन्मूलन के मिशन को फिर से जीवंत करने के लिए 9 सितंबर को प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान को कौन लॉन्च करेगा? तो प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा लॉन्च किया जाएगा। 9 सितंबर को लॉन्च किया जाएगा।
मतलब हो चुका है। प्रधानमंत्री मोदी ने ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम के पूर्ण सत्र को संबोधित किया। यह रूस के किस शहर में आयोजित किया जा रहा है? तो रूस के व्लादिवोस्तोक में ये सम्मेलन, ये आपका जो है इकोनॉमिक फोरम, इसका आयोजन किया जा रहा है। कहां पर? रूस के व्लादिवोस्तोक में, याद रहेगा। अगला क्वेश्चन देखो, अगले क्वेश्चन पूछा गया है, अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने किस भारतीय अमेरिकी अटॉर्नी को न्यूयॉर्क में अमेरिकी जिला न्यायाधीश के लिए नामित किया है? तो भारत के अरुण सुब्रमण्यम जी को न्यूयॉर्क में अमेरिकी जिला न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है। अरुण सुब्रमण्यम, याद रखना। भारत के किन तीन शहरों को UNESCO global network of learning cities में शामिल किया गया? तो नीलांबुर, त्रिशूर और वारंगल, इन तीनों को आपका UNESCO global network of learning cities में शामिल किया गया है। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने शिक्षा के क्षेत्र में सहयोग के लिए किस देश के साथ हुए समझौता ज्ञापन को मंजूरी दी है? तो संयुक्त अरब अमीरात के साथ शिक्षा, शिक्षा के लिए टी, आप याद रखना, ठीक है, टीचिंग के लिए ज्ञापन संयुक्त राष्ट्र, संयुक्त अरब अमीरात के साथ हस्ताक्षर हुआ है। हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और विदेश मंत्री एस जयशंकर किस देश के साथ टू प्लस टू मंत्री स्तरीय बैठक में शामिल होंगे? तो राजनाथ सिंह जी और एस जयशंकर जी जापान के साथ टू प्लस टू मंत्री स्तरीय बैठक में शामिल होने जा रहे हैं। भारतीय मूल की बैरिस्टर कौन है जिन्हें हाल ही में यूनाइटेड किंगडम का नया गृह सचिव चुना गया है? तो यूके का नया गृह सचिव सुएला ब्रेवरमैन को चुना गया है। ये भारतीय मूल की हैं, बैरिस्टर हैं। केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने जम्मू कश्मीर के किस जिले में हाल ही में एक चिकित्सा शिविर का उद्घाटन किया? तो उधमपुर में हाल ही में एक चिकित्सा शिविर का उद्घाटन किया गया, याद रखना। वर्तमान में भारत, जापान और भारत के राजदूत संजय कुमार वर्मा को किस देश में भारत के अगले उच्चायुक्त के रूप में नियुक्त किया गया? तो जापान के ये राजदूत थे, अब इनको कनाडा में उच्चायुक्त के रूप में नियुक्त किया जा रहा है भारत की तरफ से। वर्तमान में भारत के महावाणिज्यिक दूतावास शिकागो के वाणिज्य दूत कौन है जिन्हें दक्षिण कोरिया में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? तो अमित कुमार को दक्षिण कोरिया में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। Subroto cup international football tournament का इकसठवां संस्करण किस राज्य में आयोजित किया गया? तो सुब्रतो कप ये हुआ है आपका दिल्ली में, याद रखना। सुब्रतो कप किस कब कहाँ हुआ है? तो दिल्ली में। और सुब्रतो कप किससे संबंधित है? तो याद रखना सुब्रतो कप ये आपका फुटबॉल से संबंधित है, याद रहेगा। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत के किस राज्य भारत के किस राज्य में देश का पहला जैव ग्राम स्थापित किया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टार लगा लो, त्रिपुरा दस पारा गांव भारत का पहला जैव ग्राम जो है स्थापित किया गया है। Maitri super thermal power project के यूनिट एक को हाल ही में लॉन्च किया गया। यह किस देश के साथ भारत की संयुक्त सीमा परियोजना है? तो भारत और बांग्लादेश की संयुक्त सीमा परियोजना है जिसका नाम है Maitri super thermal power project. Doctor Mansukh Mandaviya ने कितने राज्यों में राष्ट्रीय सहकारी विकास निगम एनसीडीसी की शाखाओं की आभासी रूप से आधारशिला रखी? तो एनसीडीसी की आधारशिला छह राज्यों में रखी गई है, याद रखना, छह राज्यों में डॉक्टर मनसुख मांडविया जी ने रखी है। भारत के मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति उदय उमेश ललित ने, यू यू ललित जो नाम है उनका पूरा नाम है उदय उमेश ललित ने कहां पर राष्ट्रीय विविध विधिक सेवा प्राधिकरण नालसा के नागरिक सेवा केंद्र का उद्घाटन किया है? तो यू यू ललित जी ने नालसा के नागरिक सेवा का उद्घाटन किया है। ये क्या है? नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश भर में 14,500 स्कूलों के विकास और उन्नयन के लिए कौन सी योजना स्टार्ट की है? तो 14,500 स्कूल, इनके लिए योजना स्टार्ट की गई है प्रधानमंत्री स्कूल फॉर राइजिंग इंडिया, प्रधानमंत्री स्कूल फॉर राइजिंग इंडिया ये स्टार्ट हुई है, याद रखना। अगला क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने शिक्षक दिवस के अवसर पर जो है कितने शिक्षकों को राष्ट्रीय पुरस्कार दिया? तो शिक्षक दिवस के अवसर पर 46 शिक्षकों को राष्ट्रीय पुरस्कार से नवाजा गया। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आया हुआ एग्जाम में क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन में पूछा गया है कि ब्रिटेन की अगली प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? तो ब्रिटेन की अगली प्रधानमंत्री के रूप में आपका लिज ट्रस को चुना गया है। लिज ट्रस ब्रिटेन की अगली प्रधानमंत्री के रूप में चुनी गई हैं। 36वें राष्ट्रीय खेलों के शुभंकर का नाम क्या है? तो सावज, ये जो है 36वां राष्ट्रीय खेल जो हो रहा है उसका शुभंकर है सावज। 36वें राष्ट्रीय खेलों का गान एंथम जो एक भारत का श्रेष्ठ भारत की थीम पर आधारित है किसके द्वारा लिखा गया? तो एक भारत श्रेष्ठ भारत, ये आपने सुना होगा गाना एक भारत श्रेष्ठ भारत, सुखविंदर सिंह ने इसको जो है स्वरबद्ध किया है, गाया है। किस केंद्रीय मंत्री द्वारा तेलंगाना मुक्ति दिवस समारोह का उद्घाटन इसी महीने 17 तारीख को किया जाएगा या हो चुका है? तो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने तेलंगाना मुक्ति दिवस को जो है इसका शुभारंभ किया। फुटबॉल प्रतियोगिता S A F F under 17 championship की मेजबानी कौन सा देश कर रहा है? तो फुटबॉल प्रतियोगिता S A F F under 17 Sri Lanka इसकी मेजबानी कर रहा है। हाल ही में प्रतिष्ठित नेहरू ट्रॉफी बोट रेस जिसका जो है 68वां संस्करण किस राज्य में आयोजित किया गया? तो नेहरू ट्रॉफी बोट रेस होती है और ये जो है इसका आयोजन केरल में किया गया, केरल राज्य, याद रखना। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत के सेना प्रमुख नेपाल के 4 दिवसीय दौरे पर वर्तमान में भारत के सेना प्रमुख कौन है? तो नेपाल के 4 दिवसीय दौरे पर जनरल मनोज पांडे जी गए हैं, याद रखना, और ये भारत के सेना प्रमुख हैं। भारत के पहले स्वदेशी विमान वाहक पोत आईएनएस विक्रांत का निर्माण किसके द्वारा किया गया? तो आईएनएस विक्रांत इसका जो निर्माण किया गया है कोचिन शिपयार्ड ने किया है। किसने किया है? कोचिन शिपयार्ड ने आईएनएस विक्रांत का निर्माण किया है। हाल ही में अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के नए अध्यक्ष कौन है? तो अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के नए अध्यक्ष कल्याण चौबे जी को चुना गया है।
केंद्रीय आयुर्वेदिक विज्ञान अनुसंधान परिसर ने ने अध्ययन कर रहे आयुर्वेद बीएएमएस के छात्रों के लिए एक नई पहल शुरू की, उसका नाम क्या है? तो बीएएमएस के छात्रों के लिए नई पहल शुरू की है जिसका नाम है स्पार्क पहल। क्या नाम है? स्पार्क पहल। हाईलाइट कर देता हूं, याद रखना। अगस्त 2022 के महीने के लिए प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत विभाग डीएआरपीजी द्वारा प्रकाशित रैंकिंग में लोक शिकायतों के समाधान में शीर्ष देश पर कौन रहा, शीर्ष पर कौन रहा देश में? तो भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण जो कि आधार कार्ड बनाता है ना, वो आपका यूआईडीएआई, ये शीर्ष पर रहा। भारत के पहले स्वदेशी विमान वाहक पोत आईएनएस विक्रांत को किसने डिजाइन किया? तो आईएनएस विक्रांत को वॉरशिप डिजाइन ब्यूरो ने जो है डिजाइन किया। हाल ही में रूस ने रूस में शुरू हुए किस युद्धाभ्यास में भारतीय सैन्य दल भाग ले रहे हैं? तो वोस्तोक 2022 में भारतीय सैन्य दल भाग ले रहे हैं, रूस में स्टार्ट हुआ है ये। भारत ताइवान पार्टनरशिप के तहत sustainable smart city research lab का उद्घाटन किस यूनिवर्सिटी के कैंपस में किया गया है? तो sustainable smart city research lab का उद्घाटन चितकारा यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ में ये किया गया है। किस उद्यमी और सामाजिक कार्यकर्ता को प्रतिष्ठित भारतीय सीएसआर पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो सीएसआर पुरस्कार से पूनम गुप्ता को जो है पुरस्कृत किया गया है। हाल ही में केरल में कोची मेट्रो के दूसरे चरण में का शिलान्यास किसने किया? तो कोची मेट्रो के दूसरे चरण का शिलान्यास प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया। हाल ही में किस राज्य ने छात्रों की शिक्षा के लिए वर्चुअल स्कूल लॉन्च किया? तो दिल्ली ने छात्रों की शिक्षा के लिए वर्चुअल स्कूल को लॉन्च किया। रिलायंस इंडस्ट्रीज ने दुनिया का सबसे बड़ा कार्बन फाइबर प्लांट किस राज्य में लगाने की घोषणा की है? तो दुनिया का सबसे बड़ा कार्बन फाइबर प्लांट ये गुजरात के हजीरा में लगेगा। दुनिया का सबसे बड़ा स्टार लगा लो कार्बन फाइबर प्लांट। पांचवें राष्ट्रीय पोषण माह 2022 का आयोजन किस मंत्रालय द्वारा किया गया? तो पांचवें राष्ट्रीय पोषण माह 2022 का आयोजन महिला और बाल विकास के द्वारा किया गया, मंत्रालय के द्वारा। एशिया वन पत्रिका द्वारा आयोजित Asia Africa business and social forum के 18वें संस्करण एवं वर्ल्ड्स ग्रेटेस्ट लीडर अवार्ड 2021-22 में किसे सम्मानित किया गया है? तो याद रखना वर्ल्ड ग्रेटेस्ट लीडर अवार्ड 2021-22 ये आपका एशिया वन पत्रिका द्वारा आयोजित किया जाता है। किसके द्वारा? एशिया वन पत्रिका। हर्षवर्धन पुसाला को इसके लिए जो है सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, किस केंद्रीय मंत्री ने हाल ही में नई दिल्ली में केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल मतलब सी ए, सी ए पी एफ की वेबसाइट ई आवास को लॉन्च किया है? तो एक सी ए पी एफ की नई वेबसाइट बनी है। सी ए पी एफ का फुल फॉर्म पूछा जा सकता है, तो सी ए पी एफ का फुल फॉर्म केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल। गृह मंत्री अमित शाह ने इसको लॉन्च किया है। श्रीलंका सरकार ने हाल ही में किसके साथ देश की आर्थिक नीतियों का समर्थन करने के लिए नौ दो दशमलव नौ अरब डॉलर के ऋण के लिए आरंभिक समझौता किया है? तो 9.2 अरब डॉलर का ऋण अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष देगी। याद रखना श्रीलंका सरकार याद रखना। अगला क्वेश्चन देखिए, तेजस मार्क टू लड़ाकू जेट के डिजाइन और विकास के लिए प्रधानमंत्री की अध्यक्षता वाली कैबिनेट मंत्री ऑन सिक्योरिटी सीसीएस ने कितने करोड़ रुपए मंजूरी दी है? तो तेजस मार्क टू लड़ाकू जेट ये डिजाइन और विकास करेगा, इसके लिए विकास होगा इसका पैंसठ सौ करोड़ रुपए की मंजूरी दी है, 6500 करोड़। किस कंपनी ने हाल ही में multi drug resistance tuberculosis MDR TB और अन्य संक्रमण रोगों के पता लगाने के लिए रैपिड मॉलिक्यूलर तकनीक लॉन्च की है? तो बीडी इंडिया एक कंपनी है, स्टार लगा लो, बीडी इंडिया एक कंपनी है, तो जो एमडीआर टीबी होती थी उसका पता कल पता लगाने के लिए इन्होंने रैपिड तकनीक को लॉन्च किया है। एथलेटिक्स में पुरुषों के 100 मीटर दौड़ में 10.25 सेकंड के साथ नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड किसने बनाया है? तो अमलान बोरहोगेन, इन्होंने 100 मीटर की दौड़ 10.25 सेकंड में पूरी करके देश का नया राष्ट्रीय, अंतरराष्ट्रीय नहीं राष्ट्रीय रिकॉर्ड बना लिया है। सड़सठवें फिल्म फेयर अवार्ड में कृति सेनन को किस फिल्म के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार मिला? तो मिमी फिल्म के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का फिल्म फेयर अवार्ड मिला है। हाल ही में किस महिला टेनिस खिलाड़ी ने संन्यास की घोषणा की है? तो एंड्रिया पेट पेटकोविच, ये जर्मनी की है, इन्होंने संन्यास की घोषणा की है। आपसे पूछा जा सकता है क्या कि एंड्रिया पेटकोविच ये किस देश की हैं? आपको बस इतना पूछा जा सकता है, तो याद रखना किस खेल से संबंधित है, तो टेनिस खेलती हैं ये। US India business council, US India business council India USIBC का प्रमुख कार्यक्रम इंडिया आइडिया समिट कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो इंडिया आइडिया समिट ये आपका नई दिल्ली, न्यू दिल्ली में आयोजित किया जाएगा। सड़सठवें फिल्म फेयर अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किस फिल्म को दिया गया? सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार सड़सठवें फिल्म फेयर अवार्ड में शेर शाह को मिला है। पिक्चर का नाम क्या है? शेर शाह। हाल ही में पुस्तक द हिडन हिडन जेम्स को लॉन्च किसने किया? तो एक पुस्तक है the hidden Gems, Aman Talwar, इन्होंने द हिडन जेम्स नाम की पुस्तक को लॉन्च किया। हाल ही में बोली, हाल ही में माफ कीजिएगा, बाली जो कि इंडोनेशिया में पड़ता है, बाली में जी ट्वेंटी पर्यावरण और जलवायु मंत्री स्तरीय बैठक का भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? तो जी ट्वेंटी पर्यावरण जलवायु बैठक हुई थी, केंद्रीय पर्यावरण मंत्री गए थे इसमें, उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है आपका भूपेंद्र यादव जी, केंद्रीय पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव जी। सूर्य नमस्कार पर साक्ष्य आधारित अनुसंधान के संग्रह साइंस बिहाइंड सूर्य नमस्कार, वाह क्या बात है, साइंस बिहाइंड सूर्य नमस्कार नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया? तो डॉक्टर मंजू पारा महेंद्र भाई, आयुष राज्य मंत्री हैं, इन्होंने साइंस बिहाइंड सूर्य नमस्कार पुस्तक को लॉन्च किया है। हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान काजरी, जो कि जोधपुर में चार नई सुविधाओं का उद्घाटन किया है? तो नरेंद्र सिंह तोमर।
ने इसका उद्घाटन किया है। हाल ही में भारतीय अमेरिका संयुक्त विशेष बल अभ्यास, जिसको वज्र प्रहार 2022 के नाम से जाना जाता है, तेरहवें संस्करण का समापन हुआ कहां पर? तो देखो मैंने आपको पिच ब्लैक बताया था, ठीक है, अब वज्र प्रहार और एक जापान वाला ही बताया था, मुझे अभी नाम याद नहीं आ रहा है। तो बक बकलोह हिमाचल प्रदेश में वज्र प्रहार 2022 का समापन हुआ। ये भारत और अमेरिका का संयुक्त विशेष बल अभ्यास है। युवा कार्यक्रम एवं गे खेल मंत्रालय 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस के अवसर पर देश भर के कितने स्कूलों में चैंपियन से मिलिए पहल का आयोजन किया करेगा? तो चैंपियन से मिलिए 26 स्कूलों में इसका आयोजन किया जाएगा। चैंपियन से मिलिए इसका आयोजन किया जाएगा।